Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूं और बहुत मज़े में हूं। और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी फ्लेमिंगो बुक का जो सेकंड Chapter है lost spring, उसकी समरी से। सो summary स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ। ये जो Chapter है ये बेसिकली ऑथर जो है हमारी एनीज जंग, उन्होंने दो डिप्राइव्ड बैकग्राउंड्स यानी कि दो गरीब बच्चों से जो बातचीत करी है, उस बातचीत और उनके उनके साथ जो उनको एक्सपीरियंस था उस बेसिस पे यहाँ पे दो स्टोरीज बताई हैं। सो जो बेसिकली आपका जो ये Chapter है ये टू पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक फर्स्ट स्टोरी एक सेकंड स्टोरी। जो फर्स्ट स्टोरी है वो साहिब आलम नाम के एक छोटे से बच्चे की है जो कि रैक पिकर यानी कि कचरा कूड़ा बान इकट्ठा करने के जॉब में है। तो ये जो बच्चा है ये हमेशा बेयरफुट रहता है, हमेशा नंगे पैर रहता है। और जब ऑथर इससे पूछती है कि तुम्हें स्कूल क्यों नहीं जाते, तो वो कहता है मेरे पास और कोई काम ही नहीं है, तो मैं यही काम करता हूँ और हमारे आसपास कोई स्कूल नहीं है इसलिए मैं स्कूल भी नहीं जाता हूँ। तो ऑथर कहती है अगर मैं तुम्हारे लिए स्कूल बनाऊंगी तो तुम जाओगे? तो वो कहता है हाँ मैं ज़रूर जाऊँगी जाऊँगा। और थोड़े दिन बाद जब ऑथर आती है उसी लोकेलिटी में तो साहिब उनकी तरफ दौड़ते हुए आता है और कहता है कि आपने स्कूल बना लिया, आपका स्कूल बन गया? तो वो कहती है नहीं। और ऑथर को बहुत अशेम्ड फील हुआ कि मैंने जिस बच्चे से प्रॉमिस करा वो तो मेरा प्रॉमिस मीनिंगलेस था, मैंने तो ऐसे ही मजाक में कर दिया। लेकिन इस बच्चे के दिल में और दिमाग में होप्स जाग गई, आंखों में उम्मीद जाग गई कि शायद मेरे मेरे लिए भी स्कूल बनेगा और मैं स्कूल जाऊंगा। तो जैसा प्रॉमिस मैंने इस बच्चे से किया, इतने सारे कई सारे लोग हैं जो प्रॉमिसेस इससे करते हैं और इनके फुलफिल भी नहीं करते, पूरे भी नहीं करते। तो बेसिकली ये जो Chapter बताया गया है फर्स्ट वाला, वो चाइल्ड लेबर और पावर्टी, गरीबी भी बताया गया है और कितना बच्चों से काम कराया जाता है, बाल मजदूरी कराई जाती है, जिसकी वजह से इनका जो बचपन है वो कहीं लॉस्ट यानी कि घूम जाता है। उसी तरीके से एक सेकंड स्टोरी भी है, वो है मुकेश की। उसकी वो फिरोजाबाद से और वो और उसकी फैमिली बैंगल मेकिंग, चूड़ियाँ बनाने के बिजनेस में जनरेशन से इन्वॉल्व है। अब जो मुकेश है उसको क्या बनना है, उसका क्या ड्रीम है? उसका ड्रीम है कि उसको एक मोटर मैकेनिक बनना है, यानी कि कार मैकेनिक उसको बनना है। लेकिन वो ये ड्रीम इस बहुत कॉन्फिडेंटली बताता है ऑथर को, लेकिन उसे ये नहीं समझ आता कि ये ड्रीम मेरा कभी पूरा होगा भी कि नहीं। क्यों? क्योंकि वो और उसकी जो फैमिली है वो जनरेशन से बैंगल मेकिंग के ही बिजनेस में है और उन लोगों को लगता है कि ये जो बैंगल मेकिंग है ये सदियों से, सालों से हमारे एंसेस्टर्स ने किया हुआ है और एक तरीके से भगवान ने हमें ये बिजनेस सौंपा है और हम बैंगल मेकर्स की कास्ट से बिलोंग करते हैं। तो इनके बच्चे कोई दूसरी चीज़ सोच ही नहीं सकते, क्योंकि जब तक ये बड़े हुए हुए कुछ अपने ड्रीम्स के बारे में सोचें उससे पहले इनके घर वाले इनको बैंगल मेकिंग के जॉब में लगा दिए करते हैं, जिस वजह से इनकी आईसाइट खो जाती, क्योंकि ये लोग एक छोटे से कमरे में बैठकर सारा दिन बैंगल्स बनाने रह, बनाते रहते हैं, जिस वजह से अडल्ट होने से पहले, एटीन ईयर्स से पहले इनकी आईसाइट चली जाती है। तो ये जो दोनों चैप्टर्स हैं, इन स्टोरीज़ के जो थ्रू ऑथर जो है वो हमें क्या बताना चाहती है कि बच्चों की ज़िंदगी हम बढ़ने ही नहीं देते। जो जो गरीब बच्चे होते हैं वो चाइल्ड लेबर और पावर्टी में इतने बंध चुके होते हैं, इतने फंस चुके होते हैं कि उन बच्चों का ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो पाता और वो अपने बचपन को, अपने चाइल्डहुड को जी ही नहीं पाते, ना स्कूल जा पाते हैं, ना पढ़ाई कर पाते हैं, ना प्ले कर पाते हैं, ना खेल कूद कर पाते हैं, कुछ भी नहीं कर पाते और उनकी लाइफ वहीं पे ख़त्म हो जाती है और उनके ड्रीम्स वहीं पे किल कर दिया जाते हैं। So this was the overview of our summary and now let's start with the summary. The author described two of her encounters with the children from deprived backgrounds. इस चैप्टर में जो ऑथर है वो क्या बताती हैं, उन दो बच्चों की स्टोरी बताती हैं जो डिप्राइव्ड बैकग्राउंड से, यानी कि जो बहुत पुअर हैं, बहुत गरीब हैं। Through them she wants to highlight the plight of street children forced into labour. तो इन दोनों बच्चों की कहानी से जो ऑथर हैं हमें इन बच्चों की प्लाइट यानी इन बच्चों की इतनी डिफ़िकल्ट सिचुएशन होती है वो बताई जाती है और बताया जाता है कि इन बच्चों को किस तरह फोर्सफुली लेबर यानी बाल मजदूरी में ढकेल दिया जाता है। Early in their life and are denied to denied the opportunity of schooling. बहुत छोटी सी उम्र में इनको काम करवाना स्टार्ट कर दिया जाता है और एजुकेशन की उम्र में जहाँ पे इनको पढ़, पढ़ना लिखना चाहिए वो इनकी ड्रीम्स को किल कर दिया जाता है। Also she brings out the callousness of society and the political class towards the sufferings of the poor. Also author हमें क्या बता रही है, कैलसनेस यानी कि इनसेंसिटिव और क्रूअल बिहेवियर। जितने भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, जितने भी पॉलिटिकल लोग हैं, इन लोगों का बिहेवियर इन लोगों की तरफ बहुत क्रूअल है, बहुत ज्यादती वाला है। बजाय इन लोगों की हेल्प करने के गवर्नमेंट और जो दूसरे ऑफिशियल्स हैं वो इनका फ़ायदा उठाते हैं। The first encounter is with a rag picker boy named Sahib Alam. तो जो पहली स्टोरी है, जैसे कि मैंने बताया था ये पूरा चैप्टर टू स्टोरीज में डिवाइडेड है, तो पहली स्टोरी जो है एक रैग पिकर बॉय की है, यानी कि एक कचरा कूड़ा बीनने वाले बच्चे की है जिसका नाम है साहिब आलम, जो माइग्रेट होके यानी कि जो शिफ्ट होके आया है कहाँ से, बांग्लादेश से 1971 में, और अब कहाँ रह रहा है, इंडिया में सीमापुरी नाम की जगह में रह रहा है जो दिल्ली के आउटर एरिया में है। तो ये लोग ढाका यानी बांग्लादेश से 1971 में शिफ्ट होके इसलिए आए थे क्योंकि वहाँ पे स्टॉर्म की वजह से, तूफान की वजह से इनके घर उजड़ गए। तो बेटर लाइफ के खोज में ये लोग कहाँ आ पहुँचे, इंडिया के शहर दिल्ली में, और वहाँ पे भी कहाँ, दिल्ली में एक लोकेलिटी है सीमापुरी जो दिल्ली जो दिल्ली के आउटस्कर्ट्स में यानी कि आउटर एरिया में, वहाँ पे आके रहने लगे। These rag picker children look for valuables in the garbage, things like coin or torn shoes which are precious as gold for them. अब यहाँ पे दिल्ली में आके ये लोग सीमापुरी में क्या काम करने लगे, रैग पिकिंग यानी कचरा बीनने का काम करने लगे। और ये लोग कचरे में से क्या ढूँढने के लगे रहते थे हमेशा, गोल्ड। अब गोल्ड का मतलब सोना नहीं है, यानी कि जो हम लोगों के लिए प्रेशियस चीज़ें हैं वो है गोल्ड, डायमंड, प्रेशियस स्टोन्स, ये सब चीज़ें।
लेकिन जो ये रैग पिकिंग करने वाले बच्चे, इनके लिए प्रेशियस चीज़ें वो हैं जो इनके चीज़ें काम आ सकें, जैसे फटे पुराने जूते, कभी एक का सिक्का मिल गया, कभी टेन रुपीज़ का नोट मिल गया, कभी कोई फटी पुरानी किसी की टी शर्ट मिल गई, तो ये इन लोगों के लिए गोल्ड बराबर है, यानी इतनी प्रेशियस है क्योंकि ये इनकी, इनके लिए यूजफुल चीज़ें हैं। तो ये रैग पिकर्स हमेशा यही सब ढूंढते रहते हैं कचरे में से। They could hardly manage some food for themselves. Other things like identity, education, shoes and sports are their unfulfilled dreams. तो वो अपने लिए खाना ही बड़ी मुश्किल से मैनेज कर पाते हैं, पेट भर खाना इनको मुश्किल से ही नसीब हो पाता है। इनकी खुद की आइडेंटिटी कार्ड्स तक नहीं है, यानी कि इनके खुद के पहचान पत्र भी नहीं है। ये इन लोग को कभी एजुकेशन नसीब नहीं हुआ, कभी स्कूल नहीं गए, कभी इनको जूते पहनने को नहीं मिले, क्योंकि ये लोग हमेशा नंगे पैर रहते हैं, बेयरफुट रहते हैं। और उसका रीज़न ये दे देते हैं कि भाई हमारा तो रिवाज है नंगे पैर रहना। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी पावर्टी को बहुत बुरी तरह एक्सेप्ट कर लिया कि हमें पता है कि हम हमेशा इतने गरीब रहेंगे और कभी जूते चप्पल अपने लिए अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। स्पोर्ट्स यानी कि अच्छे अच्छे गेम्स खेलना, ये सब चीज़ें इनके लिए उस सपने की तरह है जो शायद कभी पूरे ये लोग नहीं कर सकते। Their parents scrounged the garbage, searching for things that help them to survive, afford food, clothing, shelter for the family. तो इनके जो बच्चों के पेरेंट्स हैं उनके लिए रैग पिकिंग का मतलब अलग है और बच्चों के लिए रैग पिकिंग का मतलब अलग है, यानी कूड़े कचरे बीनने का काम। पेरेंट्स कूड़ा कचरा बीनने का काम, रैग पिकिंग का काम इसलिए करते हैं ताकि वो उससे अपना घर चला सकें, सर्वाइव कर पाएँ, उसमें से उन्हें शायद फटी पुराने क्लोथ्स मिल जाएं और उससे, उससे मिलने वाला कुछ पैसे से घर में खाना आ जाएगा, घर में छत डल जाएगी, रूफ डल जाएगी। तो इसीलिए उनके पेरेंट्स क्या करते हैं, रैग पिकिंग का काम करते हैं। लेकिन जो बच्चे हैं वो क्या करते हैं, the children hunted through the garbage heaps looking for things which could partially fulfil their unfulfilled dreams. बच्चे सर्वाइवल के लिए कूड़ा कचरे का काम नहीं करते। वो क्यों करते हैं? क्योंकि उनके कुछ सपने, कुछ ड्रीम्स है कि आज मुझे जूते चाहिए, मुझे नई टी शर्ट चाहिए, मुझे नई जीन्स चाहिए, जो शायद उनको कूड़े कचरे में से फटी पुरानी फॉर्म में मिल जाती है। तो ये उनके लिए गोल्ड और बहुत वैल्यूएबल होती है। जो अमीर लोग यूज़ करके चीज़ें फेंक दिया करते हैं, वो इन गरीब बच्चों के लिए यूज़ की चीज़ें होती हैं, यानी कि वैल्यूएबल होती हैं। One day the writer saw the boy holding a steel can going towards the milk booth. He had got a job at a tea stall. He was happy that he would get 800 rupees and a, and all the meals. तो एक दिन राइटर ने सुबह सुबह नोटिस किया कि जो साहिब आलम है, जो कि हमेशा मस्त रहता था, अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करता रहता था, रैग पिकिंग का काम करता था, एक दिन उसकी एक टी स्टॉल पे क्या लग गई, जॉब लग गई। और जॉब में उसको क्या मिल रहा है, 800 रुपीज़ महीने का और दिन में मील्स यानी खाना भी उसको मिलेगा। और उसके हाथ में क्या था, एक स्टील कैनिस्टर यानी कि एक बर्तन था जिसमें मिल्क रखा जाता है। तो ऑथर ने उसको सुबह वहां टी स्टॉल जाते हुए देखा।
The writer noticed that Sahib had lost the freedom of being his own master, which he had enjoyed as a rag picker. तो राइटर नोटिस करती हैं कि वो केयर फ्री बच्चा, वो साहिब आलम जो हमेशा मस्त रहता था, अपने शोल्डर पे हमेशा एक बैग टांगे रहता था जिसमें उसका कचरा कूड़ा वो सब बीनता था, वो बैग जो कि इतना हैवी होता है वो उसको हमेशा लाइट लगता था क्योंकि वो बैग उसका खुद का था, यानी वो अपना खुद का मास्टर था, अपना खुद का मालिक था। लेकिन आज वो क्या हो गया, आज वो किसी का, किसी के अंडर आ गया, यानी कोई और उसका मास्टर बन गया है। और जो स्टील कैन था वो अब उसका नहीं था, जो कि बहुत वेट में लाइट वेटेड था, वो उसको भारी लग रहा था क्योंकि वो उसका खुद का नहीं था, वो किसी और का था, वो उसके किसी और के काम को कर रहा था, किसी और का बेसिकली सर्वेंट बन गया था। और चाइल्ड लेबर यानी बाल मजदूरी की जकड़ में फंस गया था। उसके ऊपर अपने फैमिली की, फैमिली को चलाने के लिए, उसको सर्वाइव कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके कंधों पे आ गई थी, एक बर्डन आ गया था। तो बेसिकली उस बच्चे का बचपना ख़त्म हो गया और वो अपने पैसे कमाने की, इतनी छोटी उम्र में पैसे कमाने की, अ, चाह में एक टी स्टॉल पर काम करने लग गया और वहीं पर उसके सारे सपने भी ख़त्म हो जाते हैं। So this was the end of first story of chapter number 2। अब जो सेकंड स्टोरी है चैप्टर 2 की वो देखते हैं। The second story is for the second boy who was Mukesh. जो सेकंड स्टोरी है वो किसकी है? एक बच्चे की है जिसका नाम है मुकेश। पहले बच्चे का नाम था साहिब आलम, उसकी स्टोरी रैग पिकिंग की थी। अभी दूसरे बच्चा है उसका नाम है Mukesh, who belong to a family of bangle makers in Firozabad. तो ये फिरोजाबाद में रहता है और किस फैमिली से बिलोंग करता है? जो बैंगल मेकर्स हैं, यानी चूड़ियाँ बनाने के बिजनेस में है, जनरेशन से, यानी इनके पूरे खानदान ने हमेशा से यही काम किया है। The boy had a dream of becoming a car mechanic. लेकिन इस बॉय का ड्रीम था कि मैं कार मैकेनिक बनूं, उसका सपना था। On the contrary, his family was traditionally engaged in bangle making, although the profession harmed them physically and they hardly earned any money out of it. लेकिन इसका तो सपना कार मैकेनिक बनने का था, लेकिन इसकी जो फैमिली थी उस तरफ बैंगल मेकिंग के बिजनेस में जनरेशन से थी। यहाँ तक कि इतने छोटे-छोटे कमरों में काम करने से, अंधेरे में बैंगल मेकिंग के बिजनेस की वजह से लोगों की आईसाइट चली गई, उन्होंने फिजिकली इतना सफ़र किया इसकी फैमिली ने, फिर भी वो लोग बैंगल मेकिंग का ही काम करते हैं। लेकिन मुकेश का जो सपना था वो था कार मैकेनिक बनने का। Still no one dared to dream of doing something else due to the fear of police and middlemen. तो ऑथर इन लोगों से बोलती है कि आप लोग एक काम क्यों नहीं कर लेते, जितने भी बैंगल मेकर्स हो इतनी मेहनत करते हो और तुम लोग को रिटर्न में बेनिफिट कुछ नहीं मिलता, तो तुम लोग एक काम करो, तुम लोग एक ऑर्गेनाइजेशन बना लो, एक ग्रुप बना लो और अपने इसी बैंगल मेकिंग के बिजनेस को थोड़े हाई लेवल पे करो। लेकिन ये लोग उसकी भी हिम्मत नहीं करते, उसकी भी डेयर नहीं करते, क्योंकि इन्हें लगता है कि अगर हम ऐसा करेंगे तो पुलिस हमें घसीट के मारेगी और जेल में बंद कर देगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन इनको इस चीज़ का डर है क्योंकि जितने भी मनी लेंडर्स जिससे इन्होंने उधारी ली होती है, ये वो उधार नहीं चुका पाते उनको और ये उनको हमेशा जकड़े रहते हैं, और जिस वजह से उधार चुकाने के लिए ये इनकी जनरेशन टू जनरेशन उन मिडिल मैन और मनी लेंडर्स के लिए हमेशा काम करती रहती है। The family elders were content that the that other than teaching the art of bangle making to the children, they had been able to build them a house to live in. जो फैमिली है बहुत कंटेंट है इन मुकेश की, यानी बहुत सेटिस्फाइड है कि हमने तो अपने बच्चों को बैंगल मेकिंग का आर्ट सिखाया, यानी कि ना हमने स्कूल भेजा ना हमने उनको एजुकेट कराया, पर हमने ये चूड़ियों बनाने की कला जो है अपने बच्चों को सिखाई और हमने उनको रहने के लिए घर दिया है। तो वो इतनी प्राउडली कह रहे थे जैसे उन्होंने बहुत काम, बड़ा काम किया है कि पूरी उम्र उन्होंने बैंगल मेकिंग का काम किया और अपने बच्चों को छोटा सा हट में इन्होंने रह, रहने की फैसिलिटी दी। जैसे और किसी ने, और सारे लोग जो हैं वो रोड पे रह रहे हैं, उन्होंने तो, तो अपने अपनी फैमिली को घर रहने को दिया ही नहीं। The boy wanted to be a car mechanic, लेकिन फिर भी मुकेश की ड्रीम क्या थी कि मैं एक दिन कार मैकेनिक बनूंगा। Cars were all that Mukesh had seen on the roads of his town and so, क्योंकि मुकेश ने अपने शहर के, अपने टाउन के रोड्स पे हमेशा कार्स को देखा है और उसकी इच्छा है कि मैं कार चलाना सीखूं और मैं गैराज तक, जो कि उसके घर से बहुत दूर है, वहां तक पैदल जाऊंगा, लेकिन फिर भी गैराज तक जाऊंगा और कार मैकेनिक का काम सीखूंगा। यानी उसके अंदर चाह है, उसके अंदर डिटर्मिनेशन है हार्डवर्क करने की। He could not dream of any further, और उसको और किसी चीज़ का सपना नहीं आता। क्यों? क्योंकि उसको कार मैकेनिक बनने का सपना उसके माइंड में था। सो चिल्ड्रन, यहाँ पे हमारे समरी फिनिश होती है और अब हम डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के कुछ important comprehension question and answers. तो first question is, what is Sahib looking for in the garbage dumps? Sahib garbage dumps, ये कचरे के कूड़े में क्या ढूंढ रहा है? Where is he and where has he come from? वो कहाँ से रहता है और वो बेसिकली कहाँ से आया है और वहां पे रह रहा है। तो Sahib is looking for any precious thing which he can not afford to buy. तो साहिब कचरे में से कुछ ऐसी चीज निकालने की कोशिश कर रहा है, ढूंढ रहा है जो वो अफोर्ड नहीं कर सकता खरीदना, क्योंकि वो बहुत पुअर है और वो चीज शायद कोई उसके काम की हो। Things like a rupee, silver coin और अ पेयर ऑफ शूज। तो किस टाइप की चीजें वो ढूंढ रहा है? कभी इसको एक का सिक्का मिल जाता है, कभी इसको दस रुपये का नोट मिल जाता है, कभी शूज मिल जाते हैं फटे पुराने से। तो ये सब वो ढूंढ रहा है। He has come to the garbage dump in the winter's neighbourhood, in the writer's neighbourhood. तो वो कहाँ पे आया है कचरा ढूंढने के लिए? इस चैप्टर के जो राइटर हैं उनके पड़ोस में ही एक डंप है, यानी गार्बेज डंप है, गार्बेज का कूड़ा रखने का एक डब्बा है जिसमें वो सुबह सुबह कचरा बीनने आया है। He lives in Seemapuri in Delhi and he has come from Dhaka. वो ढाका बांग्लादेश से माइग्रेट होके इंडिया में आया और इंडिया में कहाँ? दिल्ली में। और दिल्ली में वो कहाँ रहता है? सीमापुरी नाम की जगह, जो कि दिल्ली के आउटर एरिया में है।
Second question, is Sahib happy working at the tea stall? Explain. Chapter के एंड में जो साहिब है वो एक टी स्टॉल पे काम करने लगता है और उसको वहाँ पे 800 रुपीज़ जॉब के भी पैसे मिलते हैं और दिन भर का खाना। क्या वो हैप्पी है? क्या वो खुश है यहाँ जॉब करके? तो Sahib is happy that he got work at the tea stall. वो खुश है कि उसको जॉब मिल गई है क्योंकि उसको 800 रुपीज़ मंथ की सैलरी मिलेगी और सारी मील्स भी मिलेंगी, यानी खाने पीने की चीज़ें भी मिल जाएगी दिन भर। तो he is somewhere happy. Question number 3, would you agree that promises made to poor children are rarely kept? क्या आप इस चीज़ को एग्री करेंगे कि जो गरीब लोगों से बड़े-बड़े लोग आके बड़े-बड़े प्रोमिसेस करके जाते हैं, क्या उन प्रोमिसेस को वो पूरा करते हैं? Why do you think this happens in the incidents narrated in the text? तो आपको ऐसा क्या लगता है इन इंसिडेंट्स को पढ़ के जो कि टेक्स्ट में, जो कि चैप्टर में बताए गए हैं? तो yes, I agree that the promises made to poor children are rarely fulfilled. तो हाँ, हम इस चीज़ को एग्री करते हैं कि जितने भी हम गरीब बच्चों से जाके प्रॉमिस करते हैं कि तुम्हारे लिए स्कूल बनवा देंगे, तुम्हें नए कपड़े ला देंगे, तुम्हारे लिए एक बड़ा सा हॉस्पिटल क्रिएट बना देंगे तुम्हारे स्लम एरिया में, ये सब कभी फुलफिल नहीं होते, कभी पूरे नहीं किए जाते हैं। In the story, the writer jokingly offers the rag picker boy to join a school that she would open. In fact, she does not intend to open a school. She speaks mindlessly, but the boy takes it to be true and later asks her if, if the school has opened. तो चैप्टर में क्या होता है, चैप्टर में जो ऑथर होती है वो साहिब आलम से एक प्रॉमिस कर देती है माइंडलेसली, यानी मजाक में ऐसे ही बोल देती है कि चलो ठीक है मैं तुम्हारी लोकेलिटी में स्कूल खोलूंगी तो तुम आओगे, तो वो कहता है हाँ। और थोड़े दिन बाद जब ऑथर उससे जाके मिलती हैं तो वो उस, उनके पास भागते हुए आता है साहेब और कहता है कि आपका स्कूल बंद खुल गया। तो यहाँ पे जो ऑथर है बहुत अशेम्ड फील करती है कि मैंने तो एक मजाक में एक बच्चे से प्रॉमिस कर दिया और मुझे पता है कि ये प्रॉमिस मेरा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, मैं पूरा नहीं कर सकती उनके प्रॉमिस को, तो मैंने ये प्रॉमिस उससे किया ही क्यों। तो वो ये सोचती हैं कि मेरे झूठे प्रॉमिस या मेरे मजाक में करे हुए प्रॉमिस ने एक बच्चे के दिल में उम्मीद, एक होप जगा दी, जो कि गलत है। There are many such hollow promises in the boy's life because the person who makes the promise never intends to fulfill it. तो वो सोचती है कि इस छोटे से बच्चे की ज़िंदगी में बहुत सारे हॉलो प्रोमिसेस यानी मीनिंगलेस प्रोमिसेस बड़े-बड़े लोग आते हैं और रोज़ कुछ ना कुछ करके जाते हैं, लेकिन वो कभी पूरे नहीं होते और इस बात से यूज टू हो गया साहब, उसे भी अब कोई फर्क नहीं पड़ता। Fourth question, what forces conspire to keep the workers in the bangle industry of Firozabad in poverty? तो ऐसी क्या चीज़ है कि जो फिरोजाबाद के लोग हैं वो बैंगल मेकिंग के ही पुराने इस ट्रेडिशन में, इस इंडस्ट्री में लगे हुए हैं और दूसरे किसी जॉब में नहीं जा पा रहे हैं। तो writer tells us that the bangle makers of Firozabad are poverty stricken. तो राइटर बताती हैं कि जितने भी फिरोजाबाद के बैंगल मेकर्स हैं वो क्या है, पावर्टी स्ट्रिकन यानी बहुत ज़्यादा गरीब हैं।
They are burdened by the fact that the particular caste in which they are born, bangle makers. तो वो इस एहसान तले दब चुके हैं कि हम जिस कास्ट में पैदा हुए हैं वो बैंगल मेकर्स की कास्ट है, तो हम ज़िंदगी भर यही करेंगे, भले ही उससे हम लोग अंधे हो जाएं, हम लोग की हालत इतनी वीक हो गई है, पर फिर भी हम यही करेंगे। They have to continue the traditional profession, और अपना ये इनको पुराना ट्रेडिशनल प्रोफेशन कैरी ऑन करना पड़ेगा। Further the society has formed a harsh circle around them, और सोसाइटी ने एक सर्कल इनके आसपास ऐसा बना लिया है जिसमें से ये सारे बैंगल मेकर्स फंस गए और निकल नहीं पा रहे हैं। और वो, वो सर्कल किसका है? Money lenders, middle man, policeman, law keepers, officers, politicians, ये सब मिलके क्या है, इनको, इनका इस्तेमाल करते हैं और इनको, अ, चाहते हैं कि ये बैंगल मेकिंग की इंडस्ट्री में करते रहें और इनको बेनिफिट मिलता रहे। तो बेसिकली ये बड़े-बड़े जो लोग हैं ये चाहते ही नहीं कि ये गरीबी से बाहर निकले और, और कोई काम करे, क्योंकि इन बड़े लोगों का फ़ायदा इन लोगों से निकलता है। All together form a barrier around them and tie them in the grip of poverty. They cannot escape from it. और इस वजह से ये गरीब लोग जो हैं इस सर्कल में, इस स्पाइरल सर्कल में जिसमें मनी लेंडर्स, पॉलिटिशियंस, पुलिस सब लोग इन्वॉल्व हैं, इतना इन लोगों को परेशान किया हुआ है कि ये लोग फंस गए हैं और इस सर्कल में से, इस जिस जो, जो इनको मतलब ग्रिप करके रखा है, जिस सर्कल ने इनको जड़ से पकड़ के रखा है, इसमें से ये लोग बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। Fifth question, how in your opinion can Mukesh realise his dream? तो आपको कैसे लगता है आपके ओपिनियन में कि मुकेश अपना ड्रीम रियलाइज कर पाएगा, यानी पूरा कर पाएगा एक कार मैकेनिक बनने का? तो Mukesh dare to dream and wanted to become a motor mechanic. तो मुकेश ने हिम्मत करके ड्रीम किया, एक सपना देखा है कि उसको मोटर मैकेनिक बनना है, क्योंकि उसकी फैमिली बैंगल मेकर्स से है, बैंगल मेकिंग के बिजनेस में है और वो लोग कोई और सपना नहीं देखते। He wanted to drive cars, उसको कार ड्राइविंग भी करना है। He took the initial step by aspiring to do something different from the family business. तो उसने एक पहला कदम लिया है इस ड्रीम को देखते हुए कि मैं एक बैंगल मेकिंग के बिजनेस नहीं करना चाहता, मैं एक कार मैकेनिक के बिजनेस में जाना चाहता हूँ। I think that Mukesh can realise his dream with determination and hard work. तो मुझे ऐसा लगता है कि मुकेश बहुत डिटर्मिन्ड है और बहुत हार्ड वर्किंग, अ, नेचर का पर्सन है और वो डेफिनेटली अपने ड्रीम को एक दिन फुलफिल ज़रूर करेगा, क्योंकि उसमें कुछ करने की इच्छा है और ताकत है। Next question, why should child labour be eliminated and how? जो चाइल्ड लेबर है, जो बाल मजदूरी है हमारे देश में, इसको एलिमिनेट करना पड़ेगा और क्यों करना पड़ेगा और कैसे करना पड़ेगा? क्यों? क्योंकि बच्चों की ज़िंदगियां ख़त्म हो रही है तो एलिमिनेट तो करना ही पड़ेगा, पर कैसे करें, पर क्यों करें और कैसे करें, ये हमको बताना है।
तो forcing a child to work is a crime. हमारे देश में अगर आप किसी बच्चे को ज़बरदस्ती काम करा रहे हो जो 14 इयर्स से एज का से कम है तो वो क्राइम है, यानी कि ये एक गुनाह है। This is so in order to prevent exploitation of children. और हमको चाइल्ड लेबर क्यों हटाना है हमारी सोसाइटी से? ताकि बच्चों का एक्सप्लॉयटेशन ना हो, यानी कि उनका गलत तरीके से इस्तेमाल ना करे कोई। If forced to work, children can not enjoy their childhood. अगर आप उनको ज़बरदस्ती बाल मजदूरी में लगा दोगे तो वो अपना बचपना खो देंगे, जिस उम्र में उन्हें खेलना कूदना पढ़ना चाहिए वो सब खत्म हो जाएगा। They can not get proper education, और उनको प्रॉपर एजुकेशन भी नहीं मिलेगी। Also when they are forced into hazardous work they get ailments at young age. अगर किसी खतरनाक काम में आप किसी बच्चों को लगा रहे हो तो उनकी लाइफ भी रिस्क पे है और उनको ऐसी बीमारियां आ जाएंगी यंग एज में जो जो शायद उनकी डेथ तक उनको ले जाए। This destroys their future, और उनका फ्यूचर, उनका भविष्य खराब हो जाएगा। Their parents overlook all these facts as they need money. और इन बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं वो ये सब चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं क्योंकि वो सोचते हैं कि बच्चे काम करेंगे तो चार पैसे घर में और आएंगे। So the government has to become proactive and take measures. तो बच्चों के पेरेंट्स भी इस चीज़ पे ध्यान, ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो गवर्नमेंट को इस चीज़ में प्रोएक्टिव बनना पड़ेगा, यानी बहुत एक्टिव बनना पड़ेगा, बहुत इनिशिएटिव्स लेने पड़ेंगे और अलग-अलग मेजर्स और स्टेप्स स्टार्ट करने पड़ेंगे ताकि चाइल्ड लेबर जो है इंडिया से गायब हो जाए और इसके खिलाफ लॉज लगाए स्ट्रिक्टली, यानी कि कानून बनाए स्ट्रिक्टली, ताकि ना कोई किसी बच्चे को फोर्स कर पाए, ना कोई बच्चा चाइल्ड लेबर के काम में इन्वॉल्व हो पाए। So children, with this we come to an end of this session. I hope आपको समरी और क्वेश्चन एंड आंसर्स बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। और अगर आपको मेरा वीडियो नहीं मिल रहा है यूट्यूब पे तो आपको एक सिर्फ छोटा सा स्टेप या एक छोटा सा प्रोसीजर करना है जिससे आप मेरे वीडियोस को देख सकते हैं। तो आप कैसे करेंगे, आपको सिर्फ गूगल पे जाना है और magnet brains डॉट कॉम हमारी वेबसाइट का नाम डालना और जब आप डालेंगे तो इस तरीके का जो पोर्टल है वेबसाइट का आपके सामने आ जाएगा, जिसमें अलग-अलग क्लासेस दिए हैं, class twelfth, eleven, tenth, ninth, eighth and so on. For example आपको क्लास इलेवेंथ के इंग्लिश के वीडियोस देखने तो आप क्लास इलेवेंथ पे क्लिक करेंगे। जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपके सामने पेज आ जाएगा जहाँ पे क्लास इलेवेंथ में पढ़ाने वाले सारे टीचर्स और वो क्या-क्या सब्जेक्ट लेते हैं उनकी पूरी डिटेल्स आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको क्लास इलेवेंथ का इंग्लिश देखना है जो कि मैं लेती हूँ, आप इस पर क्लिक करेंगे तो क्लास इलेवेंथ में मेरे पढ़ाए हुए सारे वीडियो लेक्चर्स की लिस्ट आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल मुझे अगर हॉर्नबिल बुक के चैप्टर वन का फर्स्ट देखना है, फर्स्ट इंट्रोडक्शन देखना है, the portrait of a lady, तो मैं इस पर क्लिक करूंगी एंड इस तरीके से मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल रहा है तो किस तरीके से आप गूगल पे जाके डायरेक्ट वेबसाइट से भी हमारा वीडियो देख सकते हैं। सो चिल्ड्रन, तब तक लिए bye bye and take care.